You open my eyes, and I'm ready to go. Let me into
On the road, I got what they waiting for. Nothing, dog, get your soul. Just tell 'em ain't
Episode के स्टार्ट में हमें एवेंजलिस्ट के बंदे योना और एरो को दिखाया जाता है, जो कि अपने कमांडर शो कुशे काबे से मिलने जाते हैं, जो कि अपने शिनरा का छोटा भाई होता है। वहीं पर एरो ने बता रही होती है कि उसका पार्टनर मर चुका है, पर उनके पास एक गुड न्यूज़ भी है, क्योंकि fire force कंपनी एट के बंदे शिनरा के पास एडोला बस्ट है, जिस बात को सुनते साथ ही उनका कमांडर कह रहा होता है कि ये तो काफ़ी अच्छी बात है और उन्हें ये बंदा अपने गैंग में चाहिए, क्योंकि fire force कंपनी एट में रहकर वो अपनी पोटेंशियल को वेस्ट कर रहा है। इसी के चलते ही यदि वो अगली बार शिनरा से एनकाउंटर करने जाएंगे तो वो उनके साथ चलना चाहेगा। जिसके बाद हमें कंपनी एट को दिखाया जाता है, जहां प्रिंसेस सिबाना कैप्टन ओबी को बताती है कि हाइजेमा इंडस्ट्री ने उनके लिए एक साइंटिस्ट भेजा है और हो सकता है कि ये किसी तरीके की चाल भी हो सकती है। जिसके बाद हमें साइंटिस्ट बंदे विक्टर को दिखाया जाता है, जो बता रहा होता है कि fire force कंपनी एट में काफी डिपार्टमेंट खाली है, उन्हीं में से एक डिपार्टमेंट को फिलअप करने के लिए ही हाइजिमा इंडस्ट्री ने उसे एक हेड साइंटिस्ट के रूप में यहाँ पर भेजा हुआ होता है। और आपकी इंफॉर्मेशन के लिए मैं बता दूं कि ये वही बंदा है जो कि जोकर के साथ मिलकर काम कर रहा था। इसके बाद विक्टर छलांग लगाकर अपने शिनरा के पास आता है और उसके डेविल फिट को देखने के लिए काफी ज्यादा एक्साइटेड हो रहा होता है। इस चीज को देखकर प्रिंसेस सिबाना काफी जेलस फील करती है और वो विक्टर को शिनरा से दूर रहने के लिए कह रही होती है, पर इस पूरे प्रोसेस में वो अपने शिनरा का पैर ही कुचल देती है। वहीं कैप्टन ओबी विक्टर की फाइल देखकर काफी इंप्रेस हो रहे होते हैं, तो प्रिंसेस सिबाना कहती है कि उसकी फाइल इतनी इंप्रेसिव है कि वो उसे सस्पिशियस लिस्ट में भी डाल देती है, जिस पर विक्टर कहता है कि यदि वो किसी भी तरीके की मुसीबत खड़ी करेगा तो वो लोग उसे लात मारकर उनकी कंपनी से बाहर कर सकते हैं, पर फिलहाल के लिए वो उसे कंपनी ज्वाइन करने दें। साथ ही वो कह रहा होता है कि उनके टीम में कोई भी इंजीनियर मौजूद नहीं है, क्योंकि फायर फाइटर के पास वेपन और व्हीकल होते हैं जिनकी मेंटेनेंस के लिए उन्हें एक इंजीनियर तो जरूर चाहिए होगा। जिस पर वाइस कैप्टन हेनवा कह रहा होता है कि उनने वॉल्कन से कांटेक्ट करने की कोशिश की, पर वॉल्कन कोई भी जवाब नहीं दे रहा है। जिस पर हिबाना कह रही होती है कि वॉल्कन किसी भी कंपनी के साथ काम नहीं करना चाहता, क्योंकि वो हाइजेमा इंडस्ट्री और साथ ही fire force कंपनी दोनों को हेट करता है और वहीं पर वो अपने काम में बाप लेवल का काम करता है, इसलिए सारी कंपनियां उसे अपनी टीम में लेना चाहती हैं, पर वो सारी कंपनियों को मना करते जा रहा होता है। जिन बातों को सुनकर कैप्टन ओबी अपने रुकी सोल्जर्स को वॉल्कन से मिलने के लिए भेज रहे होते हैं, क्योंकि वॉल्कन ऑलमोस्ट सिंड्रा की एज का ही होता है। इसके चलते ही वो दोनों आपस में बात काफी अच्छे से कर पाएंगे और एक दूसरे की फीलिंग को समझ पाएंगे।
जिन बातों को सुनकर विक्टर मन में सोच रहा होता है कि उसे आए अभी थोड़ा टाइम भी नहीं हुआ है और चीज़ें काफ़ी इंटरेस्टिंग हो गई हैं, क्योंकि बाकी कंपनियां वोल्कन को भर भर के पैसे देने की बात कर रही होती हैं, पर fire force कंपनी एट बच्चों को उसके पास भेज रही है और ये चीज़ उसे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगती है। जिसके बाद अपनी टीम वोल्कन के अड्डे में पहुंच गई होती है, जहां पर कैप्टन ओबी ने उन्हें साफ साफ कहा होता है कि वो बिल्कुल नॉर्मल बन के जाएं और फायर फाइटर होने का दावा ना करें, क्योंकि वोल्कन फायर फाइटर से हेट करता है। पर अपना आर्थर बिल्कुल वैसा ही काम करता है जो कि उसे नहीं करना चाहिए और वो कहता है कि वो fire force कंपनी से आया हुआ नाइट है, इसलिए वोल्कन उसके लिए दरवाजा खोले। ये सुनते साथ ही सबसे पहले शिनरा और उसके बाद आर्थर के ऊपर कैन फेंक कर मारा जाता है, जिसके चलते ही वो दोनों ही काफी चिढ़ गए होते हैं। इसी बीच वहां पर एक बच्चा आता है जिसे देखकर शिनरा उसे बताता है कि वो fire force कंपनी एट से आया है वोल्कन से मिलने के लिए, जिस पर वो बच्चा बता रहा होता है कि वो लोग फालतू में यहाँ पर अपना टाइम वेस्ट करने आ गए क्योंकि उनका मास्टर किसी भी कंपनी के साथ मिलकर काम नहीं करना चाहता। इसके बाद वो बच्चा अपने पास लाया हुआ पार्ट्स वोल्कन को देता है और वोल्कन उन पार्ट्स को उठाकर अंदर जाते हुए अपनी टीम से कह रहा होता है कि वो उनकी कोई भी हेल्प नहीं कर सकता और वो लोग यहाँ से चले जाएं। जिन बातों को सुनकर अपनी टीम डिसअपॉइंट हो गई होती है और वो वहां से जाने लग गई होती है, जिस पर बच्चा कह रहा होता है कि क्यों ना वो अपनी समस्या उसके साथ शेयर करे ताकि हो सके तो वो उनकी हेल्प कर पाए। जिस पर शिनरा बच्चे से बात करते हुए उससे वोल्कन के बारे में पूछता है तो बच्चा बता रहा होता है कि वोल्कन का काम उसे काफी अच्छा लगता है और वो अपने काम को इतनी परफेक्टली करता है कि उसके काम में कोई भी वीकनेस नहीं निकलती। इसके चलते ही हाइजिमा इंडस्ट्री और fire force कंपनी उसे अपनी टीम में लेना चाहते हैं, पर वॉल्कन के कुछ पर्सनल रीजन होने के चलते ही वो उनके साथ काम नहीं करना चाहता और ये चीज़ शायद हाइजिमा इंडस्ट्री को पसंद नहीं आई और उसने वॉल्कन को पूरी तरीके से ब्लैकलिस्ट कर दिया, जिसके चलते ही ना ही कोई उसके साथ काम करना चाहता है और ना ही उसे कोई पार्ट्स देना चाहता है। इसके चलते ही वॉल्कन उनके ऊपर और भी ज़्यादा भड़क गया है और वहीं जब वॉल्कन को कभी भी किसी पार्ट्स की जरूरत होती है तो वो बच्चा उन्हें पार्ट्स लाकर दे देता है। जिन बात को सुनकर शिनरा कह रहा होता है कि यदि वो भी वॉल्कन की जगह होता तो वो भी बाकी कंपनियों से काफी ज्यादा हेट करने लग गया होता, पर उन्हें यकीन करना होगा कि वो बाकी कंपनियों की तरह नहीं है। जिस पर बच्चा कह रहा होता है कि उसे पता है, इसलिए उसने ये डिसाइड किया है कि वो fire force कंपनी एट की हेल्प जरूर करना चाहेगा, इसलिए वो अपनी टीम को वॉल्कन के अड्डे के अंदर पहुंचा देता है और वहीं पर हमें वॉल्कन की पार्टनर लेसा को दिखाया जाता है। वहीं पर वॉल्कन एक मशीन को रिपेयर करता है और उसे लात मारकर दूर फेंक देता है। ये देखकर शिनरा शॉक होता है और उसे पूछता है कि यदि उसने मशीन को इतनी जोर से किक मारा तो वो चीज़ तो खराब हो जाएगी, जिस पर वॉल्कन कहता है कि यदि कोई चीज़ एक किक से खराब हो जाए तो इसका मतलब वो चीज़ डिफेक्टेड है। पर वहीं पर वो शिनरा की टीम को देखकर काफी ज्यादा चिढ़ गया होता है। वहीं पर उनके बीच में बात बढ़ पाती, इसके पहले ही लिसा बताती है कि हाइजिमा इंडस्ट्री के लोग फिर से वहां पर आ गए हैं। ये सुनते साथ ही वॉल्कन उस बंदे से मिलने के लिए बाहर चले गया होता है। वहीं हमें डॉक्टर जीवाना को दिखाया जाता है, जो कि वॉल्कन से कहता है कि उसका काम धाम कैसा चल रहा है, जिस पर वॉल्कन कह रहा होता है कि उसे पता है कि उन लोगों ने ही उसे ब्लैकलिस्ट करवा दिया है, जिससे उसे कोई भी पार्ट्स ना मिल पाए। जिस पर डॉक्टर जीवाना कहता है कि क्यों ना वो जिद छोड़कर उनकी कंपनी ज्वाइन कर ले ताकि उसे उसके पसंद के पार्ट मिले और उसे कोई भी दिक्कत ना हो। पर वॉल्कन उसके साथ काम करने से मना कर रहा होता है। तो डॉक्टर जीवाना कहता है कि वो उसे लास्ट बार कह रहा है कि यदि उसने कंपनी ज्वाइन नहीं की तो उसके साथ कुछ बुरा भी हो सकता है। जिस पर वॉल्कन कहता है कि क्या वो उसे मरवाना चाहता है, जैसे कि उसके फादर और ग्रैंडफादर को मरवा दिया गया, और इस चीज के चलते ही यदि वो मारा भी गया उसके बावजूद भी वो कभी उनकी कंपनियों के लिए काम नहीं करेगा। इस चीज को सुनकर डॉक्टर जीवाना काफी गुस्से में आ गए होते हैं और वहां से चले जाते हैं। जिसके बाद वॉल्कन जब अंदर आता है तो शिनरा उसे कह रहा होता है कि उसे हाइजिमा इंडस्ट्री को इस तरीके से पिस ऑफ नहीं करना चाहिए, जिस पर वॉल्कन उसे अपने काम से काम रखने के लिए कह रहा होता है। तो शिनरा कहता है कि उनका काम ही है कि वो बाकी fire force कंपनी पे नजर रखें और लोगों की हेल्प कर सकें, इसलिए वो वॉल्कन से कहता है कि वो अपनी प्रॉब्लम उन्हें बताए ताकि वो उनकी हेल्प कर सके। वहीं इतनी सीरियस बातों के बीच में अपना आर्थर डम हरकतें करने लग गया होता है। सिस्टर आयरिस चीजों को छीकर उन्हें परेशान कर रही होती है। इस चीज को देखकर वॉल्कन हंसने लग गया होता है क्योंकि उसकी नजर में फायर फाइटर ऐसे नहीं होते, इसलिए वो शिनरा से कह रहा होता है कि वो उनकी कंपनी तो ज्वाइन नहीं करेगा पर वो उन्हें एक चीज जरूर दिखाना चाहता है। इसलिए वॉल्कन अपनी टीम को एक मशीन की हेल्प से रियल लाइफ वीआर एक्सपीरियंस करवाता है, जिसमें दुनिया के सारे जानवर मौजूद होते हैं और इस चीज को देखकर अपनी टीम काफी ज्यादा अमेज हो रही होती है। वहीं पर वॉल्कन का ड्रीम होता है कि वो अपने इन्वेंशन की हेल्प से जानवरों की हेल्प करे और उन्हें विलुप्त होने से बचा सकें, जो चीज अपने सिनरा को काफी ज्यादा पसंद आती है, इसलिए वॉल्कन उसे अपनी टीम के लिए काफी ज्यादा परफेक्ट लग रहा होता है। जिसके बाद सिनरा लीसा से पूछता है कि वो भला वॉल्कन से कैसे मिली, जिस पर लीसा बता रही होती है कि जब उसके पेरेंट्स इन्फर्नल बन के मारे गए थे तो उसके पास रहने के लिए कोई भी जगह नहीं बची और वो जंक यार्ड में जाकर रहने लगी थी, जहां पर उसे वॉल्कन मिला और तब से ही वो वॉल्कन के साथ मिलकर रह रही होती है। वहीं अपनी टीम वापस जाने लग गई होती है, बट तभी शिनरा के पैरों को फील होता है कि वॉल्कन की लाइफ को खतरा है डॉक्टर जीवानी से, इसलिए वो लोग ऑफिस जाने की बजाय वहीं पे रुककर वॉल्कन की हेल्प करने के बारे में सोचते हैं और इसके साथ ही यहीं पर एपिसोड का एंड होता है।